मैं अपनी तीन-चार रचनाएं खरस्तुत करता हूँ पहले शिर्षक है मैं हसता रहा यह इस रचना में में एहिंसा की बात करता हूँ यह मुक्त कविता है शिर्षक है मैं हसता रहा उसने मुझे गाली दी मैं हसा और जोर से हसा उसने मुझे पागल कहा मैं हसता रहा उसने मुझे बेवकूफ मूर्क कहा मैं लगातार हसता रहा उसने मुझे पर हाथ से हतियार से हमला करना चाहा मैं दोनों हाथ जोड़कर उसके सामने सीना तान कर खड़ा रहा मैंने देखा अंत में वह अपने पाउं पटक्टे हुए वहां से हार कर चला गया और मैं हस्ता रहा अपनी जीत पर दूसरी कविता जिसका सीश्चर के निश्काम कर्म और ये जैसे बच्वन में आपको पहली दूसरी कर्चा में पढ़ाते हैं अमर उठ चल घर चल इस तरह की तर्च पर है ये कविता का सीश्चर के निश्काम कर्म गिर कर उठ उठ कर चल चल सीड़ी चल सीड़ी पर सीड़ी चलता चल खड़ा हो अडिक तान कर सीना कर मुकाबला हवा पानी आग का जुकमत मिश्किलों को चीव मुस्कुरा फतर का जश्न मना माना तेरी कहानी न कहेगा कोई न सुनेगा कोई फिक्र मत कर समय साक्षी है तू खुद गवा है रास्ते पर तेरे पक्चिन करेंगे पत्प्रशेश्ट औरों का पक्डण्डी बन पक्डण्डी बना बहुत सारा बहुत कुछ जो इतिहास में नहीं है संताप नकर गिरकर उट उट कर चल गिरकर उट उट कर चल एक और कविता वो भी मुक्त कविता है जिसका सेशक है कज़ पुटली मैं जिन्दा हूँ या कि मुर्दा मुझे खुद पता नहीं मगर ऐसा क्यों है मैं जिन्दा हूँ या कि मुर्दा मुझे खुद पता नहीं मगर ऐसा क्यों है अब मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि मैं मर चुका हूँ मेरी हल्चल जिस्मानी हो कि दिमागी मेरे आसपास कोई भी असर पैदा नहीं करती अब मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि मैं मर चुका हूँ मेरी हल्चल जिस्मानी हो कि दिमागी मेरे आज़ पास कोई भी असर पैदा नहीं करती यही मेरे मुर्दा होने का मुकंबन सबूत है यह और बात है कि अंदुरूनी तोर पर मेरे जिसमें कही तरह की हरकते हो रही है ये और बात है अंदुलनी तोर पर मेरे जिसमें कही तरह की हरकते हो रही हैं जैसा मेरा दिल दड़कता है रगों में रहू दोड़ता है हाथ पेरों में उंग्लियों में हरकत है मगर मेरी आवाज गायब है मैं बस हूँ एक पुटली के मानीन तो बस हूँ मैं जिसका होना न होना बराबर है मगर ऐसा क्यों क्या मैं किसी फासिस्त वादी उपनिवेश वादी या कि सामरदाइक ताक्तों के सडेंद का शिकार हूँ कुछ तो गड़बड जरूर है और बहुत बड़ी गड़बड है कुछ तो गड़बड जरूर है और बहुत बड़ी गड़बड है वरना मैं इंसान की ओलाद होकर इतना अपाहिच मजलूम और लाचार क्यों हूँ कुछ तो गड़बड जरूर है और बहुत बड़ी गड़बड है वरना मैं इंसान की ओलाद होकर इतना अपाहिच मजलूम और लाचार क्यों हूँ मेरा वजूद सड़क के दोनों तरफ लगी लोहे की रेलिंगों के पीछे खड़े होकर सिर्फ हाथ खिलाने भर को क्यों है सिर्फ हाथ खिलाने भर को सब्सक्राइब आर चैनल और प्रेस बेल आइकन फोर मोर अपडेट्स